आप किसी से बे इंतहा मोहबत करते हैं और वो आपको धोका देके भाग जाए तो आपकी क्या दशा होगी आज की मूवी है दे इन्विटेशन यह एक कोरियन ड्रामा मूवी है और यह 2020 को रिलीज हुई थी आज हम इस मूवी को एक्स्प्लेइन करेंगे मूवी स्टार्ट करते हैं तो मूवी के स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि यहां मूवी का में क्यारेक्टर जिसका नाम है वाल्टर उसे एक कॉल आती है और वो उसमें बताते हैं कि उसके घर पर तीन दिनों में कोई गेस्ट आने वाले है वो बात सुनकर बहुत ही डिस्टब हो जाता है उस कॉल की वज़े से उसे नीन भी नहीं आती क्योंकि जिसने कॉल किया था उसे छोड़े हुए वाल्टर को 17 साल हो चुके है उसकी याद में वाल्टर ने दिन बहुत ही गिन-गिन के काटे हुए है जोब की वाल्टर को नीद आ नहीं रही है, जिससे वाल्टर मिलने वाला था, उसका नाम स्कायलर था और अब तीन दिनों में स्कायलर आने वाली थी तो वाल्टर घर की साफसफ़ाई में लग जाता है वो चाहता है कि जब स्कालर उसे छोड़ कर गई थी और तब जब घर की हालत थी वैसी ही वो घर recreate करना चाहता था उसके लिए वो मास्टर के पास जाता है और मास्टर से कहता है यहाँ पर एक painting हुआ करती थी जब वो स्कालर के साथ था तब वो वहाँ पर लगाता था पर जब स्कालर उसे छोड़ कर चली गई थी तब वोल्टर ने मास्टर से उसे डिस्ट्रॉय करने के लिए कहा था पर मास्टर उसे डिस्ट्रॉय नहीं करता वो उसे संभाल के रखता है अब उस painting को recreate करने के लिए उसके original artist के पास Walter जाता है जाते वक्त जिस गली से वो जाता है वो उस गली से गुजरते वक्त उसे scholar की याद आती है और पुराने दीन याद आ जाते है जब वो scholar के साथ वहाँ पर गुमा करता था उन दोनों ने ही साथ में जाकर उस painting को select किया था Walter paint की original artist के पास जाता है और उससे कहता है कि क्या तुमारे पास वो painting है वो artist उस पर कहता है कि मैंने वो painting जला दी थी क्या वो वापस आने वाली है उस पर Walter कहता है हाँ scholar वापस आने वाली है उस पर आर्टिस्ट कहता है कि ये बहुत डेंजरस थींग है तुमारे लिए वो स्काइलर बहुत ही डेंजर है उस पर वाल्टर कहता है और मुझे उससे कुछ कोशन्स करने हैं फिर उसके बाद वाल्टर वहाँ से चला आता है अगले सिन में हमें दो लड़के स्वार्ड फाइटिंग करते हुए नजर आते हैं वहाँ एक औरत भी डांस कर रही होती है उसी का नाम स्काइलर है और जो स्वार्ड फाइटिंग में लड़का फाइटिंग कर रहा है वो उसका बेटा है जिसका नाम फ्लिंग है Skyler मेकप करती है और उसका प्लान नीचे जाकर ड्रंक होने का होता है पर यह बात फ्लिंग को अच्छी नहीं लगती Skyler अपनी बेटे से कहती है कि मैं बहुत दिनों के बाद इस टाउन में आई हूँ मुझे अच्छा लगना है और वो नीचे चली जाती है उसके बाद उसका बेटा भी नीचे आता है और वो Skyler से कहता है कि इतना सब कुछ हम यहाँ पर अफॉर्ड कैसे कर पा रहे हैं वो दोनों असलियत में एक होटल में रुके है वो टाउन में आ चुके होते है पर एक होटल में ठहरते है फ्लिंग कहता है हमारे पास तो इतने सारे पैसे भी नहीं है उस पर Skyler कहती है कि तुम्हारे ग्रैंट फादर बहुत ही रीच थे फ्लिंग कहता है अगर वो हम इतने रीच थे तो हम यहाँ पर दरदर भटक क्यों रहे हैं हम अलग-अलग शहर में ऐसे क्यों रहते हैं उस पर Skyler उसे अच्छे तरीके से एक्स्प्लेन नहीं कर पाती क्यूंकि यहाँ पर दिखाया जाता है कि Skyler ने कुछ तो भी बहुत ही जिसमें वो Skyler और उसका ब्रदर उस इमेज में थे उसके बाद एक टेप था जिसे उसने अभी तक सुना नहीं था उसके बाद फ्लिंग डिरेक्ली वॉल्टर के पास आ जाता है उसे वॉल्टर के बारे में कुछ नहीं पता होता मिलते ही वॉल्टर से कहता है कि मैं आपके ब्रदर का बेटा हूँ यानि कि वॉल्टर फ्लिंग के अंकल हुए उसके बाद वॉल्टर उससे कहता है कि तुम्हारे पापा यानि कि फ्लिंग के फादर तीन साल पहले ही मर चुके हैं यह बाद फ्लिंग को पता थी फिलिंग आगे कहता है कि वो पूछना चाता है वॉल्टर से कि उसके पापा कैसे थे उस पर वॉल्टर कहता है कि वो उसके अपोजिट थे वॉल्टर खुद को बहुत बोरिंग किसम का समझता है इस बारे में हमें आगे पता चलेगा थोड़ा आगे जाते उसे एक वुड़ करना चाहता है Walter के साथ उन दोनों के fight में Walter जीट जाता है वो fling को हरा देता है fling को इस बात पर विश्वास नहीं होता क्योंकि वो fighting में बहुत ही master होता है उससे भी अच्छा master Walter होता है उसके बाद fling Walter से कहता है कि तुम्हें मेरी मदर ने बहुत सारे letters लिखे पर तुमने पड़े नहीं सच में Walters ने पड़े नहीं होते है और वो कहता है कि हम अलग-अलग जगा पर घूमते रहे हमने कभी भी stable life नहीं जी है पैसे की कमी होने की वज़े से हमें इधर उधर रहना पड़ता था यह सब कुछ तुमारी वज़े से हुआ है अब मैं stable life जीना चाता हूँ इसी घर में और इसी शहर में तो तुम यहां से चले जाओ Walter उससे कहता है कि मैं अपने ही घर से चला जाओ वहाँ पे सीन खतम हो जाता है उसके बाद Fling अपने होटेल में वापस आ जाता है और उसकी मा से कहता है कि मैं यहीं कहीं गूम रहा था स्कालर उससे पुछती है कि तुम कहां गए थे उस पर वो बोलता है कि मुझे stable life चाहिए और मैं यहां वहां भटकना नहीं चाहता यहां बात उन दोनों में होती है नेक्स सीन में वाल्टर को वो आर्टिस्ट पेंट भेजता है जो उसने पेंटिंग मंगवाई थी और उसके साथ एक लेटर भिजवाता है उसमें वो दिखता है मुझे आशा है कि जो भी तुम्हें कोश्चन स्कालर से पूछने है उसके जवाब तुम्हें मिल जाए नेक्स सीन में वाल्टर एक दुकान में आता है जहाँ वो क्रॉकरी लेने आता है जैसे कि हमें पता है कि स्कालर से मिलने के लिए वो जैसा वो छोड़के गई थी वैसा ही घर रिक्रियेट करने वाला था इसलिए वो सब चीजे वो घर में लाता है अब वाल्टर जिस दिन का वेट कर रहा था वो दिन आ चुका है फाइनली वो स्कालर से मिलने वाला था जब स्कालर आती है घर में तब वो नोटिस करती है की जैसे वो छोड़के गई थी चीजे वैसे कि वैसी ही है सब की सब वही पर वो पेंटिंग को देखती है और कहती है कि ये पेंटिंग बहुत Bliest Beim है जो कि वो भूल चुकी थी उसके बाद वो वाल्टर से कहती है कि क्या मेरा बेटा यहां पर आया था वाल्टर कहता है हाँ यानि कि वो फ्लींग की ही मदर थी अब यहाँ actually में हमें पता चलता है कि क्या हुआ था flashback में हमें दिखाया जाता है scholar को Frank जो कि Walter का brother था वो घर पर लेके आता है Walter जब first time उसे देखता है scholar को तब ही वो ठान लेता है कि यही मेरी wife बनेगी क्योंकि Frank as a friend scholar को घर पर लाता है Frank Walter से बहुत ही opposite था Frank को music पसंद था अलग-अलग जगा पे गुमने जाना पसंद था और वो बहुत ही exciting किसम का इंसान था जो की बिल्कुल opposite था Walter से इसी वज़े से scholar उसे छोड़ के चली गई ऐसा Walter हमें बताता है ऐसा उसे लगता है उन दोनों में एक अच्छी relationship डेवलप होती है फाइनली Walter स्काइलर को शादी के लिए अप्रोच करता है उन दिनों स्काइलर इवनिंग में वाकिंग के लिए कही तो भी जाती थी उसके बारे में Walter ने कभी उससे पूछा नहीं वो कहां जाती थी वो उसे पता नहीं था पर एक दिन जब वो फ्रैंक के रूम पे जाता है और देखता है कि वहाँ पर स्काइलर की इनरवेर पड़ी है तब वो उसे पता चल जाता है स्काइलर और फ्रैंक का अफेर है अब हम प्रेजेंट में आते हैं वोल्टर स्काइलर से कहता है वो उसे टी के लिए पूचता है और कहता है कि जिस दिन तुम मुझे छोड़के गई थी तुमने जो मुझे टी पिलाई थी ये वही टी है अब इसी सीन को हमें फ्लैश बैक में दिखाया जाता है जहां स्काइलर वोल्टर को टी पिला रही होती है वोल्टर टी पीने ही वाला होता है बीच में स्काइलर उसे रोक देती है और वहां से चली जाती है अब प्रेजेंट में वोल्टर स्काइलर से कहता है कि मैंने वो टी लेक में फेक दी थी और दुसरे दिन देखा तो सभी फिशेश उसमें से मर गए थे यानि कि स्काइलर उसे पॉइजन देना चाह रही थे वॉल्टर उससे पूछता है कि सच में शादी से एक दिन पहले चाह तुम मुझे जान से मारना चाहती थी उस पर स्काइलर कुछ भी जवाब नहीं देती इस खामुशी का मतलब वो हा समझ लेता है मतलब कि ये सच था उसके बाद वो पूछता है कि क्या तुमारा मेरे ब्रदर के साथ अफेर था उस पर भी वो कुछ नहीं कहती यानि कि ये भी सच था वॉल्टर का ब्रदर फ्रैंक उसके पास पैसे की कोई भी मैनेजमेंट नहीं था मतलब कि वो बहुत ही कूल था, exciting था बहुत ही opposite था वॉल्टर से फिर भी उसके पास पैसों का कुछ मैनेजमेंट नहीं था वो तरह-तरह की investment करता रहता था उस वज़े से उसके पास जितने भी पैसे थे वो खतम हो गए थे उसके पास रहने तक की जगा नहीं तो इसलिए वो Walter के यहाँ पे रुका हुआ था प्रेजिंट में Walter Scalar से कहता है हमारे ग्रैंट फादर ने हमारे लिए बहुत सारे पैसे जमा करके रखे थे पर फ्रैंक ने उसका अच्छे तरीके से कंजर्वेशन नहीं किया पर मैंने किया था तो तुम दोनों ने मेरे पैसे लेने के लिए स्कालर ने स्टैंप ले रखा थ वोल्टर का तो इसी वज़े से वो दोनों का प्लान था कि Walter से पैसे ले लिए जाए और तोनों भागिए पर फ्रैंक स्कालर को भागने के लिए मना कर देता है नहीं तो वो वोल्टर के पैसे लेकर भाग जाते इसलिए वो वो आलटर को मारना चाहते थे प्रेजेंट में वॉल्टर स्कालर से कहता है कि तुम मुझे मारने वाली थी यह बात क्या मेरे ब्रदर को पता थी उस पर स्कालर कुछ भी जवाब नहीं देती अब वॉल्टर के पास फ्रैंक ने दी हुई एक टेप रिकॉर्डर है जिसमें उसने सब कुछ कनफेस किया है कि उसने वॉल्टर के साथ क्या क्या बुरा बरताव किया है वो सब कुछ फ्रैंक कनफेस करके टेप में रिकॉर्ड करके रखता है और मरने से पहले वॉल्टर को इस वज़े से वो स्कालर को अभी पीने के लिए दी थी इसमें पैसन भी नहीं था क्यूंकि वो Skyler से अभी भी प्यार करता था वो उसके ब्रदर से बहुत प्यार करता था इस वज़े से वो Skyler से कहता है कि अब तुम जुट भी बोलोगी तो भी मैं अब विश्वास नहीं करूँगा क्यूंकि Skyler जब छोड़के चली गई थी तब Frank उसने suicide कर ली थी और वो tape उसको दे दी थी वाल्टर जिससे प्यार करता है उसे hurt नहीं करना चाहता इसलिए वो दोनों को भी माफ कर देता है यहाँ पर उन दोनों की meeting खतम हो जाती है जो भी वाल्टर के मन में questions थे वो सब वो निकाल देता है और सभी के answers उसे मिल जाते है जाते जाते Skylar भी वाल्टर से कहती है कि मैं इन सब चीजों के लिए बहुत बड़ी माफी मागती हूँ यह सब कुछ मैंने नहीं करना चाहिए था इसके लिए वो वाल्टर से sorry कहती है और वो अगले दिन टाउन से निकलती है कार में हम Fling और Skylar को देख पाते है जहां Fling उसने अपना mindset change कर लिया था वो जहां इस city में stable रहने की बाते कर रहा था पर वो अपनी मा को भी नहीं छोड़ सकता था अब यहां हमें पता चलता है कि Skylar, Frank और Walter को छोड़ के क्यों गई थी अच्छुली में वो pregnant थी और वो किस से pregnant थी वो उसे पता नहीं था वो Walter को मारने वाली थी और उसे पता नहीं था कि वो किसका बच्चा है इसलिए वो छोड़ देती है Walter भी उससे प्यार करता है इसलिए वो पैसे लेकर छोड़ देता है रात में Walter को एक कॉल आती है जिसमें होटल का मैनेजर उससे कहता है कि आपके वाइफ और बेटे का यहां पे रहने का जो बिल है वो आपको पे करना पड़ेगा यह बात सुनकर Walter को ऐसा लगता है कि Fling उसका ही बेटा है यह बात उसे तब पता चलती है और उसके चेहरे पर एक स्माइल आती है उसको एक हैपिनेस मिल जाती है यही पे मूवी का एंड हो जाता है अगर आपको यह एक्स्प्लेनेशन वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक मैं वीडियो सब्सक्राइब इस चाइनल मैं अलग-अलग मूवीज लाती रहती हूँ प्लीज डोंट फोगेट टो सब्सक्राइब ओके तो मिलते हैं अगले वीडियो में